नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Think Mysterious पे स्वागत है। जितनी गहरी हमारी समुद्री दुनिया नहीं, उससे ज़्यादा गहरे इसमें छिपे रहस्य हैं। समंदर की इतनी गहराई में इतना अंधेरा है कि जितनी बार भी इंसानों ने इसके राज पर से पर्दा उठाने की कोशिश की, हर बार उसे असफलता हासिल हुई है। लेकिन इन कोशिशों में हमारे हाथ में कुछ ऐसा लग जाता है जो समंदर के रहस्य पे एक नई बहस छेड़ देती है। इस वीडियो में आज एक ऐसे रहस्य की बात करेंगे जिसकी गुत्थी वैज्ञानिक आज की तारीख तक ठीक से नहीं सुलझा सके। आज के एपिसोड में समंदर से आई अब तक की सबसे तेज और सबसे रहस्यमय आवाज़ की बात करेंगे, जिसे पूरी दुनिया the bloop के नाम से भी जानती है। क्या Bloop किसी समुद्री जानवर द्वारा पैदा की गई थी? क्या वे मनुष्य के कारण पैदा हुई जैसे सबमरीन? क्या वे एक कुदरती घटना थी या फिर समंदर का कोई ऐसा रहस्य जिसे कोई मनुष्य आज तक नहीं जानता? तो चलिए दोस्तों, इस रहस्य में डाइव मारते हैं और इसे समझने की कोशिश करते हैं। बात 1987 की है। हमेशा की तरह अमेरिका की research agency National Oceanic and Atmospheric Administration, जिसे नोआ के नाम से भी जाना जाता है, समंदर के अंदर होने वाली हलचल को समझने के लिए अपने ज़रूरी सामानों के साथ समंदर में अपनी खोज कर रहे थे। क्योंकि नोआ एक बड़ी एजेंसी है तो उनके पास आधुनिक इक्विपमेंट्स थे, जिसकी मदद से वे लोग समंदर की गहराई में होने वाली छोटी सी छोटी हलचल को सटीक से पकड़ सकते थे। उन्होंने अपनी खोज के लिए साउथ पैसिफिक ocean को चुना था, जहां उनका मकसद था कि वे समंदर में रहने वाले मैमल की पॉपुलेशन और माइग्रेशन का पता लगा सके। लेकिन उनके हाइड्रोफोन्स ने, जो कि सोवियत सबमरीन की आवाज़ को पहचानने के लिए बनाया गया था, उसने समंदर की गहराई से आई एक अजीब और बहुत तेज आवाज़ को रिकॉर्ड किया। जब वैज्ञानिकों ने हाइड्रोफोन से उस आवाज़ को ध्यान से सुना तो उन्होंने पाया कि वह समंदर की गहराई से आई अब तक की सबसे तेज आवाज़ थी। यहाँ तक कि शिप में लगे सारे सेंसर्स ने भी उस आवाज़ को महसूस किया था, जो कि किसी आवाज़ को तभी सेंस कर पाते हैं जब किसी साउंड की इंटेंसिटी काफ़ी तेज़ हो। उन हाइड्रोफोन्स की रेंज 5000 किलोमीटर की थी, जिससे पता चलता है कि Bloop काफ़ी दूर से पैदा हुई होगी। और इसी बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Bloop कितनी तेज़ और कितनी खास है। तो आइए दोस्तों, सुनते हैं the bloop sound को। वैज्ञानिकों का कहना था कि ऐसी आवाज़ समंदर की गहराई से सुनाई देना कोई आम बात नहीं है। अगर हम the bloop के स्पेक्ट्रोग्राम की ओर नज़र डालें तो हमें पता चलता है कि Bloop एक लो फ्रीक्वेंसी और हाई एम्पलीट्यूड की साउंड है, जो कि इस तरफ इशारा करता है कि जैसे कोई समुद्री जीव आपस में संवाद कर रहे हों। लेकिन इतनी तेज़ आवाज़ तो दुनिया का सबसे बड़ा जानवर blue whale भी पैदा नहीं कर सकता।
Bloop तो blue whale के द्वारा पैदा की गई आवाज़ से भी 3 गुना ज़्यादा तेज थी। तो शायद हो सकता है कि the bloop के पीछे कोई समुद्री जीव हो, कोई ऐसा जीव जो blue whale से भी 3 गुना ज़्यादा बड़ा हो, एक ऐसा जीव जिसे ह्यूमैनिटी ने आज तक देखा भी नहीं। वैज्ञानिकों का मानना था Bloop का कारण समंदर की गहराई में पाए जाने वाले ग्लेशियर्स के मूवमेंट हो सकती है, जो कि संभव तो है, लेकिन इस बात को मानने से इनकार करना कि इसके पीछे कोई समुद्र जीव हो सकता है, यह भी सही नहीं है। नोआ के मेंबर क्रिस्टोफर फॉक्स, जो कि घटना के समय शिप में मौजूद थे, उन्होंने न्यू साइंटिस्ट के एक पत्रकार को एक इंटरव्यू देते हुए यह कहा कि मुझे लगता था कि वे आवाज़ किसी सबमरीन के द्वारा आई, लेकिन Bloop को अच्छे से स्टडी करने पर मुझे ऐसा लगता है कि जिस पैटर्न से वह आवाज़ सुनाई दी, इससे पता चलता है कि वे साउंड किसी समुद्री जीव के द्वारा पैदा की गई होगी। इतने तेज साउंड पैदा करने के लिए उसका साइज भी बड़ा होना चाहिए। एक ऐसा जीव जो हमारी कल्पना से कई गुना ज़्यादा बड़ा और कई गुना ज़्यादा शक्तिशाली होगा। क्रिस्टोफर फॉक्स की बातों में सच्चाई हो सकती है। 2012 में वैज्ञानिकों को न्यूजीलैंड के एक बीच पर से blue whale के एक नई स्पीशीज़ का पता लगा था। तो हो सकता है कि Bloop के पीछे कोई ऐसा जीव हो जिसे ह्यूमैनिटी ने आज तक खोजा भी नहीं। याद रखिए, ये समंदर है जिसके बारे में हम सिर्फ 5% ही जानते हैं। धन्यवाद दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमें लाइक करें और हमारा चैनल Think Mysterious जरूर सब्सक्राइब करें।